नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी 2023 में अपने PF का पूरा पैसा ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से निकालना चाहते हैं ना, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। यकीन मानिए ये एक वीडियो ही आप सभी PF मेंबर्स के लिए काफ़ी होने वाली है अपने PF का पूरा पैसा निकालने के लिए। जी हाँ, ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज की इस वीडियो में आप सभी PF मेंबर्स को बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से 2023 में घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने PF का पूरा पैसा किस तरीके से निकाल सकते हैं। बिल्कुल आसान तरीका। जी हाँ दोस्तों, अब पूरा पैसा मतलब क्या? पूरा पैसा मतलब कि आप किस तरीके से PF का पैसा निकाल सकते हैं, उसी के साथ साथ आप किस तरीके से पेंशन का पैसा निकाल सकते हैं और किस तरीके से आप अपने इंटरेस्ट का पैसा यानी ब्याज का पैसा किस तरीके से निकाल सकते हैं, उस बारे में भी इसी वीडियो में बताने वाला हूं। आप सभी PF मेंबर्स को बता दूं, बहुत से PF मेंबर्स को नहीं पता कि सभी PF मेंबर्स को हर साल उनके PF में जमा हुए पैसों पर कुछ परसेंट इंटरेस्ट मिलता है यानी ब्याज मिलता है। तो ब्याज का पैसा कैसे निकालना है उस बारे में भी इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। मतलब कि भैया PF का पूरा पैसा निकालने के बिल्कुल नए और आसान तरीके यानी बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस के बारे में बताने वाला हूँ। मतलब ये एक वीडियो ही काफ़ी होने वाली है आप लोगों के लिए और कहीं आपको जाने की जरूरत नहीं है। तो देर किस बात की है, चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और आप लोगों को पूरा का पूरा PF का पैसा निकालने का कंप्लीट प्रोसेस बताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। इस वक्त आप लोग देख सकते हो हम लोग EPFO यानी PF की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। वेबसाइट का जो लिंक है वो आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ सकते हैं, ठीक है ना। अब आपको करना क्या है, सिंपली ध्यान से सुनिए। आपको सिंपली नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है। यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आएगा यूएन नंबर डालने का, यहाँ पर पासवर्ड डालने का और यहाँ पे कैप्चा डालने का, ठीक है ना। तो सभी डिटेल्स फिल करके आप लोगों को सिंपली यहाँ पर साइन इन पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पर आप लोगों को सभी डिटेल्स फिल करके दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को सब कुछ बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ आ जाए। चलिए मैं डिटेल्स फिल कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो डिटेल्स है वो मैंने यहाँ पर फिल कर ली है। अब हमें सिंपली यहाँ पर साइन इन पे क्लिक कर देना है, ठीक है ना। अब जो पुराना प्रोसेस था वो बदल चुका है, अब नया अपडेट आ गया है, ठीक है। बताता हूँ आप लोगों को। साइन पर क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लॉगिन सेकंड फैक्टर ऑथेंटिकेशन, यानी कंफ्यूज मत होइए, आपका जो भी PF में आ, मोबाइल नंबर लिंक है आप यहाँ पर देख सकते हो। लास्ट में मेरे में है 4945। तो यहाँ पे सिंपली ओटीपी गया है, वो ओटीपी हमें यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद सिंपली हमें यहाँ पर ये कैप्चा फिल करना है। चलिए मैं यहाँ पर डिटेल्स फिल कर देता हूँ। आप देख सकते हो जो डिटेल्स में मैंने यहाँ पर फिल कर लिया। अब हमें सिंपली यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करके फटाफट लॉगिन कर लेता हूँ।
जैसे ही मैंने साइन इन पर क्लिक किया तो मैं अपने यूएन जो पोर्टल पे है वहाँ पर लॉगिन हो चुका हूँ। तो यहाँ पर ओपन होते ही आपको एक अलर्ट देखने को मिलेगा, जिसे आपको नीचे जाते ही लेटर कर देना है। अब लेटर करते ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पर ऊपर लिखा हुआ employees provident fund organisation India, यानी ये EPFO की ऑफिशियल वेबसाइट है। उसके बाद मैंने यहाँ पर टिक लगा दिए हैं। आपको यहाँ पर पांच ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। पहला होम का, दूसरा व्यू का, तीसरा मैनेज का, चौथा अकाउंट का, पांचवा ऑनलाइन सर्विसेज का। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने PF और पेंशन के पूरे पैसे को ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन की सहायता से निकाल सकते हैं। तो उसके लिए आपको सिंपली जो पांचवा ऑप्शन है ऑनलाइन सर्विसेज का, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोबारा आपके सामने नीचे चार ऑप्शन खुल जाएंगे, जहां पर पहला ऑप्शन है क्लेम फॉर्म नंबर 31, 19, 10C and 10D का। तो हम आपको सिंपली पैसा निकालने के लिए अपना जो पूरा पैसा है PF और पेंशन का, उसके लिए आप लोगों को सिंपली क्लेम फॉर्म पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही मैं फर्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करूंगा तो मेरे सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा जहाँ पर मेंबर डिटेल्स आ जाती हैं। तो यहाँ पर भी आप लोग को एक चीज़ फिल करनी है जो कि आप लोगों को हमेशा ध्यान रखना है, bank account number as seeded against UN, मतलब जो बैंक अकाउंट नंबर की केवाईसी आपके PF में हो रखी है वो यहाँ पर आपको पूरा का पूरा फिल कर देना है। यहाँ पर मैंने टिक लगा दिया, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए पहले मैं यहाँ पर अपना जो बैंक अकाउंट नंबर है, जो मेरी बैंक PF से केवाईसी हो रखी है, वो मैं फिल कर देता हूँ। उसके बाद आप लोगों से मिलता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने सिंपली जो मेरा अकाउंट नंबर है वो यहाँ पर फिल कर दिया। उसके बाद हमें सिंपली नीचे दिए हुए वेरीफाई के बटन पर क्लिक कर देना है। हम जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक करेंगे यहाँ पर एक वार्निंग आएगा, सर्टिफिकेट ऑफ अंडरटेकिंग। ये अभी डेस्कटॉप मोड में नहीं है इसलिए नहीं दिखा रहा है। तो नीचे आप लोगों को एक और दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, येस और नो का। तो मैं सिंपली येस पे क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए मैंने इसे डेस्कटॉप मोड में इनेबल कर दिया। तो मैं सिंपली नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करता हूँ तो यहाँ पर I agree to terms and condition आता है। यहाँ पर येस और नो के दो ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। तो आप लोगों को सिंपली येस पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं फटाफट येस पर क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए येस पर क्लिक करते ही जो आपका अकाउंट नंबर है इस पर वेरीफाइड का टिक लग जाएगा। उसके बाद आप लोगों को सिंपली नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है और प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक कर देना है। अब देखिए जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा यहाँ पर वेरीफाइंग होगा। वेरीफाइंग होने के बाद जो आपकी कुछ डिटेल्स है वो आ जाएंगी, जैसे mobile number, UAN number, name वगैरह। तो आपको सिंपली नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है। अब यहाँ पर एक मेन ऑप्शन है, मेन स्टेप है, आपको यहाँ पर ध्यान से सुनना है। यहाँ पर ऑप्शन है I want to apply for, आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हो, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। आप देखिए अगर आपने कंपनी छोड़ दी है तो आपको पूरा PF निकालना है, तो आपको पूरा PF निकालने के लिए फॉर्म 19 पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद सिंपली यहाँ पर नीचे एक और यस का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं सिंपली यहाँ पर यस कर देता हूँ। देखिए मेरे यस करते ही एक और नया पेज खुल चुका है जहाँ पर लिखा हुआ है I want to apply for only PF withdrawal form number 19। मैं आपको एक मेन बात और बता देता हूँ, PF में दो तरीके के पैसे होते हैं, एक PF का और एक होता है पेंशन का। PF का फ-, आ, पैसा निकालने के लिए आपको फॉर्म नंबर 19 फुल, आ, PF withdrawal का फॉर्म भरना पड़ता है, यानी 19 जब आप फॉर्म भरोगे तो उसमें सिर्फ आपका PF का पैसा आएगा। और वहीं एक और अभी फॉर्म आएगा, उसके बारे में आगे चल के आपको बताने वाला हूँ। तो सिंपली आप लोगों को यहाँ एक और मेन ऑप्शन देखने को मिलता है, अपलोड फॉर्म 15G का। तो यहाँ पर 15G form क्या होता है बहुत से लोग कहेंगे, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आपके PF में जो अमाउंट है, जो पैसा है वो 50,000 या 50,000 से ज़्यादा है तभी आपको 15G form भरना है, अदरवाइज नहीं भरना, ये ऑप्शनल है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर एम्प्लॉय एड्रेस फिल कर देना है, आपका village, street, state, pin code वगैरह, सिटी वगैरह, ये सब बेसिक सी चीज़ें हैं, ये मैं आप लोगों को फिल करके नहीं बताऊंगा, ये आप खुद भी काफ़ी आसानी से फिल कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ एड्रेस है। उसके बाद यहाँ पर एक और मेन स्टेप है, upload scan copy of cheque passbook. आपको आपका जो भी बैंक की केवाईसी आपके PF अकाउंट में हो रखी है उसका या तो आपको बैंक पासबुक जिस पे बैंक की सील और सिग्नेचर हो, या फिर आपका, आ, चेक जिस पे आपका नेम प्रिंटेड चेक होना चाहिए।
जो पहले चेक आते थे उस पर नेम प्रिंटेड नहीं होते थे, लेकिन अब जो चेक आ रहे हैं उस पर नेम प्रिंटेड है। तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पर नेम प्रिंटेड जो चेकबुक है वो अपलोड या फिर आपकी जो बैंक पासबुक है वो अपलोड करना है। उसके बाद आप लोगों को सिंपली यहाँ पर एक एग्री का टिक दिख जाएगा, उस पर क्लिक करना है और गेट आधार ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करोगे, जो आपका आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो आपको ओटीपी यहाँ पर फिल करना है और सिंपली आप लोगों का जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली भर जाएगा। मैं फॉर्म भर के नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन मैंने आपको बिल्कुल लास्ट तक पूरी स्टेप वाइज जो चीज़ें हैं वो सब कुछ बता दिया। तो यहाँ तक तो था PF विड्रॉल का, मैंने आप लोगों को शुरुआत में बताया था मैं PF और पेंशन दोनों बताऊंगा। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को जो PF विड्रॉल का फुल प्रोसेस था वो बता दिया। अब मैं आप लोगों को दोबारा बता देता हूँ पेंशन विड्रॉल का। तो उसके लिए आप लोगों को सिंपली ऑनलाइन सर्विसेज पे दोबारा क्लिक करना है और क्लेम फॉर्म 19 10C 10D पर क्लिक कर देना है और दोबारा एक बार आपको सेम स्टेप फॉलो करना है, अपना बैंक अकाउंट नंबर वाला डालना है। तो चलिए मैं फटाफट पहले फिल कर देता हूँ। तो अब आप लोग देख सकते हैं हम लोग दोबारा उसी पेज पर आ चुके हैं जब हम अपना PF विड्रॉल कर लेते हैं ओनली फॉर्म फॉर्म नंबर 19 भर के। तो यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है I want to apply for, आपको सिंपली सिलेक्ट क्लेम ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप लोगों को याद होगा अभी मुश्किल से एक मिनट पहले की बात है कि जब हम अपना सिर्फ और सिर्फ PF भर रहे थे तो हमने कौन सा ऑप्शन चुना था, online PF only PF withdrawal form number 19 का। अब मैं आप लोगों को बता दूं कि बहुत से लोगों ने एक अफवाह फैला रखी है, एक मिथ फैला रखा है। लोग कहते हैं, यानी कुछ लोग कहते हैं कि भाई PF और पेंशन जो है वो एक ही फॉर्म भरने में आ जाता है, इसके लिए अलग अलग फॉर्म नहीं भरना पड़ता। तो आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर क्लियरली देख सकते हो, यहाँ पर चार ऑप्शन है लेकिन दो ज़्यादा काम के हैं। पहला ओनली PF विड्रॉल का, जो कि मैं आपको बताया था अभी किस तरीके से भरना है फॉर्म नंबर 19 भर के, और दूसरा ओनली पेंशन विड्रॉल का फॉर्म नंबर 10 सी भर के। यानी यहीं पे मैं आप लोगों को एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि PF और पेंशन के अलग अलग फॉर्म होते हैं। PF का फॉर्म नंबर 19 और पेंशन का फॉर्म नंबर 10 सी। तो चलिए मैं यहाँ पर 10 सी फटाफट सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद आप लोगों से मिलता हूँ। आप देखिए मैंने दोबारा से यहाँ पर फॉर्म नंबर 10 सी भर रखा है, ठीक है। फॉर्म नंबर 10 सी हमने सिलेक्ट कर दिया था। अब मैं आपको बता दूं फॉर्म नंबर 19 10 सी में फॉर्म सेम तरीके से ही भरा जाता है। यहाँ पर भी आप लोगों को कुछ भी नहीं करना, सिर्फ एम्प्लॉय एड्रेस डालना है और उसके बाद सिंपली देखिए एड्रेस में क्या आपका गांव का नाम डाल सकते हो, ठीक है। मैं एक बार भर के दिखा देता हूँ आप लोग को एक एग्जाम्पल, ताकि आप लोग संतुष्ट हो जाओ। देखिए यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल के लिए भर दिया विलेज पोस्ट, आपको ऊपर दो कॉलम में डाल देना है। उसके बाद आपका स्टेट, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपकी सिटी, जो भी है, मतलब सारी डिटेल आपको अपनी यहाँ पर फिल कर देनी है। उसके बाद simply same as it is आपको वही करना है, upload scan copy of cheque passbook, यानी आपको या तो कैंसिल चेक की जिस पे आपका नेम प्रिंटेड हो, या फिर जो भी आपकी बैंक की पासबुक है जिस पे आपके बैंक के सील और सिग्नेचर हो। उसके बाद सिंपली आप लोगों को यहाँ पर एग्री पर क्लिक करके गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करके सिंपली आप लोगों को जो अपना फॉर्म है वो भर लेना है और कुछ भी नहीं करना। बहुत आसान प्रोसेस है, बिल्कुल सिंपल भाषा में मैंने आपको बता दिया कि आपको PF निकालने के लिए फॉर्म नंबर 90 भरना है और आ, 19 भरना है, 19, ठीक है, थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है। और पेंशन निकालने के लिए फॉर्म नंबर 10 सी भरना है।
तो दोस्तों अभी मैंने आप लोगों को PF और पेंशन निकालने का जो पूरा का पूरा कंप्लीट प्रोसेस है वो आप लोगों को बता दिया, जो लेटेस्ट प्रोसेस है वो आप लोगों को बताया, बिल्कुल नया तरीका, और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ भी आ गया होगा बिल्कुल अच्छी तरीके से। अब बात कर लेते हैं इंटरेस्ट के बारे में, ब्याज के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कि आप किस तरीके से अपना इंटरेस्ट का पैसा यानी ब्याज का पैसा निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने PF पासबुक में लॉगिन कर लिया है। अब मैं थोड़ा सा नीचे स्लाइड डाउन आ जाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने टिक लगा दिया, यहाँ पर लिखा है इंटरेस्ट अपडेटेड अप टू इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस। अब मैं आगे जाके दिखाता हूँ आप लोग को। यहाँ पर आप लोगों को अमाउंट दिख रहा होगा जो कि मैंने टिक लगा दिया है two thousand four hundred twenty rupees. दिया दोस्तों दो हज़ार चार सौ बीस रुपये जो कि ब्याज बनाए, इंटरेस्ट बनाए मेरे पैसों पर। जी हाँ दोस्तों, जो एम्प्लॉय शेयर है ना, जो PF मेंबर का पैसा कटाए उस पर इतना इंटरेस्ट बनाए। अब उसी के साथ साथ यहाँ पर एक सेवन हंड्रेड फोर्टीन रुपीज़ का अमाउंट है, सेवन वन फोर यानी सात सौ चौदह रुपये का, जो कि एम्प्लॉयर शेयर पे जो कंपनी का पैसा कटाए उस पर ब्याज बना है। अब आप लोगों को एक चीज़ क्लियर कर दूं कि PF के ब्याज के पैसे को निकालने के लिए आपको कोई अलग से फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली जैसे आप अप्लाई करोगे तो वो उसी में ऐड होके आ जाएगा। अगर आपको इंटरेस्ट देखना नहीं आता, आप देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा।
तो यहाँ तक तो मैंने आप लोगों को क्लियर कर दिया कि फॉर्म नंबर 19 क्या होता है, फॉर्म नंबर 10 सी क्या होता है और किस तरीके से फॉर्म नंबर 19 भरते हैं, 10 सी भरते हैं, किस तरीके से PF विड्रॉल करते हैं, पेंशन विड्रॉल करते हैं, सब कुछ मैंने आप लोगों को यहाँ तक क्लियर कर दिया था और उम्मीद करता हूँ समझ भी आ गया होगा आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरीके से। अब यहाँ पर आपकी संतुष्टि के लिए मैंने एक जो रिसिप्ट है, जो पीडीएफ है, जो कि आपको PF ऑनलाइन करने के बाद देखने को मिलती है, वो मैंने ओपन कर रखी है। यहाँ पर सिंपली आप लोगों को कुछ इस तरीके की रिसिप्ट देखने को मिलती है। ये रिसिप्ट किसी और की है, वो PF किसी और का था, सब कुछ सिर्फ एग्जाम्पल के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके की रिसिप्ट आप लोगों को देखने को मिलती है। आप लोगों को अगर अपना PF ऑनलाइन करोगे हमारी वीडियो को देख के या फिर कैसे भी, तो आप लोगों को भी इस तरीके की जो रिसिप्ट है वो देखने को मिलेगी। उसके बाद सिंपली नीचे आप लोगों को जो भी आपने पासबुक या चेकबुक लगाई थी अटैच्ड फाइल, वो आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आ गया होगा कि किस तरीके से आप बेहद ही आसानी से ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन की सहायता से अपना PF और पेंशन निकाल सकते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना।